पाकिस्तान से जुड़े कॉंग्रिस के तार कावड यात्रा को लेगए ग्रिहमत राले का अलर्ड यात्रियों पर हो सकता है आतक की हमला कोरोना की आजवाई 20,038 नाइप मामले पिछले 24 घंटे में 47 लोग की मौत आनफ्रदेश से लेकर ते लंगाना तक भारी बारिश उसे बाढ़ के हाला तब मदद को सामनी आई भारती है नौसेन और बाई उसेन इंग्लांड ने दूसरे बंडे में भारत को 100 रनों से हराया रीस टॉपले ने छे विकेट लेकर पलता माच नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शुक हम है रोतरा शुरुवात करते हैं प्राइम उत्तर प्रदेश की लकनाओ में ओपीर राजभर ने प्रेस कांफरेंस की बता दे कि राश्रपती चुनाओ को लेकर सुभास्पा अद्यक्षर राजभर ने प्रेस कांफरेंस की यहां उन्होंने दुरौपदी मुर्मु को समर्थन दिया साथ ही उन्होंने फॉर्चूनर वाली बात पर अपनी सफाई दी ओपी राजबर ने कहा कि गडबंधन से हम अलग नहीं हुए सपा जब तक साथ है हम भी साथ है इसके आगे सुभाषपा अध्यक्षि ने ये भी बताया कि सपा ने उन्हें मीटिंग में नहीं बुलाया है सिर्फ राश्ट्रपती चुनाओं में NDA को समर्थन दिया है इस दौरान सिर्फ राश्ट्रपती चुनाओं लेकर फैसला हुआ सबी 6 विदायक दौरापती को वोट देंगे हमारी पार्टी राश्ट्रपती के चुनाओं में दौरापती मुर्मु जी का समर्थन करती है इस बात का एलान करने के लिए मैं आप लोगों को इधर बुलाया हूँ और फिर कह रहा हूँ कि जो आप लोगों के दिमाग में एक बीमारी पैदा होती है कि आगे क्या होगा अभी भी मैं कह रहा हूँ अभी भी हमारा जो ये चुनाव है इस चुनाव के लिए जैसा कि मैवती जी ने भी एलान किया कि दलित की लड़ाई वो भी लड़ती है मानी अखिलेश यादाव जी ने साथ तारीक को प्रेसवारता किया था और उसमें मेरी जरूरत नहीं समझी मेरे वोट की उनको जरूरत नहीं थी उसके बाद भी मैं इंतजार करता रहा लेकिन उनके तरफ से कोई रिस्पांस नह मिलने के कारण अखिलेश नहीं प्रेस कांफरेंस के लिए मुझे बुलाने की जरूरत नहीं समझी जैन तो चौधरी को बुला लिया लेकिन मुझे नहीं बुलाया तमाम तरह की बाते कहीं हैं उन्प्रकाश राजभर ने और अखिलेश पर नाराजगी भी जाहिर करी है उन्होंने कहा कि गडबंधन है गडबंधन खतम नहीं हुआ है और इस ख़बर में हमारे सा सुभाशपस से प्यूश मिश्रा राश्र प्रवक्ता जुड़ चुके हैं और सपास अनुराग भदवारिया जी जुड़ चुके हैं जिस तरह से ये ओपी राजभर का बयान सामने आया है प्यूश जी किस तरह से देख रहे हैं क्योंकि कई आरोब लगाते हुए नज़र आ रहे हैं ओपी राजभर प्यूश जी आप मुझे सुन पा रहे हैं तो हमारा प्यूश जी से संपर्ख नहीं हो पा रहा है अनुराग जी आप मुझे सुन पा रहे हैं अनुराग जी से भी हमारा संपर्ख नहीं उपर आए तो आज ओपी राजभर ने प्रेस कॉन्फरेंस की है कई बड़ी बाते कहीं कहीं न कहीं उनकी बातों में अखिलेश के लिए नारासगी देखने को मिल रही है दुरापदी मुरू के समर्थन को लेके ओपी राजभर ने बड़ी बात कई उन्होंने कहा है कि हमने NDA कैंडिडेट को समर्थन दिया है लेकिन हमारा गटबंधन चलता रहेगा लेकिन गटबंधन को लेकर भी ओपी राजभर कई बाते कहते हुए नजर आएं है तो जिस तरह से इससे पहले भी कई बयान दिये हैं ओपी राजभर ने अकिलेश इसे नाराज़ की व्यक्त की है इसको देखते हुए लग रहा था कि कही ना कहीं इन दोनों का गटबंधन जादा दिन तक चल नहीं पाएगा क्योंकि लगता है नाराज़ की जाहिर करते हुए मन मुटाव सा जरूर है क्योंकि ये बातों से चल लग रहा है लेकिन अगर बात की जो है सपा की तो सपा की तरफ से चुप्पी साधी हुई है हमारे साथ प्यूश मिश्रा जी जुड़ चुके हैं रास्ट्री प्रवक्ता है सुभाश पके प्यूश जी जसतरा सो पी राजबर ने आज प्रेस कॉंफरेंस के दौरा बाते कहीं है सपा के लिए अखिलेश के लिए नाराज़गी जाहिर करी है इसको देखते हुए क्या कहींगे दिखिए ऐसा है कि अब उपेक्षा तो सपा सुरुवात से कर रही है चाहे जो यस्वन सिना जी लखना उजब आये राश्पती पत्के उमीदवार वहां पे बुलाने की बात हो तो कहीं न कहीं हमारी पार्टी अजपी चुड़ों अद्दल्टों की राजनीश कर छेंब दिखिए लोगों को किया कारण है तो जो मैत कई एकसा हीं बात करु सहे है कि रही है अनुराग जी ओपी राजवर के बयान को आप किस तरह से देखते क्योंकि वोटों की जरूरत नहीं है अनुराग जी देखें गडमंधन के यह दिर्म निमाने की दिम्मिदारी है यह war इसको अपनी बात कह सके लेकिन सब्राज और करें अपने पर के अच्छा नहीं शो करें जब बैंडे, लोerme, खातारा लिज कि असरता हैं, इन परह आता है, उनका फैंसला है, समाझवादी पार्ट कोई लेना- देना नहीं है, कौन वोड को वोड करना है, कौन बैंडे, लोग्तांतर में जी तो खासित है लोग्तांतर इंदर, सरवाध्य को अपने काईट है, जसको करना चाहिए और कोई बात है तो आके बोट जिस तरह से ओपी राजभन ने पहले भी ये कहा था कि वो जो गडबंधन उसका सम्मान करेंगे वो जिस तरह जहां सपा वोट करेंगे उधर ही वोट करेंगे एंडिया की कैंडिडेट को वोट नहीं करेंगे हलाकि वो डिनर पे गए थे एंडियेट से मिले भी थे लेकिन उन्हों इस सपा का समर्धन किया था इसके बाद आब जस तरह से ये बात कही जो आ रही है कहीं नाराज़की देखने को मिल रही है इस पर क्या कहींगे देखे जो लोग करते कुछ हैं उन पर एकीन करना मुझ से तो बहुत मुश्किक काम होता है एक तरह आप अप्यपी के निताओं से मिलेंगे उनका डिनर खाएंगे दूसरी तरह दो बाते करेंगे तो आपनी देखो हमें कोई दिकत में उनकी अपनी पार्टियों जो फैसरा लेना है लेकिन हम समाज़वादी लोग का चहरा जो सामन है हम किसी की कहने और नहीं कहने से इससे जर्फ जोड़ों कर रहे हैं अनराग जी को और सवाल संपरक तूट चुका है और जिस तरह से कई जवाब दिये हैं सपा की तरफ बाते सामने आ रही हैं और उपी राजबर ने भी कहा है कि मैं पिछड़ा हूँ इस वजह से सपा ने मुझे प्रेस कॉंफरेंस में शामिल नहीं किया जैन्त चौधरी को बुला लिया आप किस तरह से देख रहे हैं अधिक्राइब करने राजबर ने भास के हैं उसका जबाब किसी के पास नहीं है जब लग देने में और सामने नहीं आ रहे हैं हमने जैसे आपको की पहले से सुरुआत सी बटाएं जाए वो एमिल्सी चुनाओ तो चाहिए वो यह राष्पती पद की जो कर दो दिक्रत हो रही है कि यह कुछ ज्यादा बड़े बन जाएंगे तो जो भी जिसकी जैसे जारणा रही हो फिलाल हम लोग का अट-पर्ष चाज का यह प्रेस कांफरेंस में निकल के आया कि हम लोग एंडिये की उमीदवात रौप दी मुर्मु जी को असपति बनाने के ल अब यह चलाना ना चलाना अख्लिय जी के उपर है अभी तो खिलाल हम लोग घड़ बंदन में थे अब आगे क्या करना यह उनको तैय करना जब रौपल बहुतबूधा शुक्रिया मासा जुड़ने के लिए तमाम जानकारीयों बातचीत के लिए इस ख़बर पर हमाई साथ सुभाश्पा से पियोश मिश्वड़ जी जुड़े थे और साती साथ हमारे साथ सबालों के जवाब देने के लिए सपा से अमराग अखिलेश को लेकिन सपा जितने भी जवाब करे गए सवाल करे गए उनका जवाब देने से कहीं न कहीं बस्ती वे नजर आई तो पी राजबर ने प्रेस कॉंफरेंस करके सीधे दौर पर अब ये एलान कर दिया है कि उनके विधायक NDA को समर्थन देंगे NDA उमीदवार द्रौपती मुर्मु को अपना समर्थन देंगे क्योंकि अखिलेश यादव से कहीं न कहीं ओपी राजबर नाराज नजर आ रहे है प्रेस कॉंफरेंस करी गडबंधन से जोन चौधरी को बुलाया लेकिन एक और गडबंधन जो सुभाशपा का था वो भी राजबर को नहीं बुलाया गया उन्होंने सीधे दोर पर आरोप लगाया कि मैं पिछड़ा हूँ आ हूँ इसलिए मुझे नहीं बुलाया गया एक बड़ा आरोप लगाया है और इससे बचते हुए सपा भागती भी नजर आई है और इनी सब ख़बरों पे हम आए साथ सुभाश्पा प्रवक्ता जैंद्र प्रताप सिंग जुड़ चुके हैं जैंद्र जिस तरह से ये तमाम सवाल खड़े करें ओपी राजभर जी ने उसको किस तरह से देख रहे हैं क्योंकि अभी हमने सपा से भी बात करी सपा सवालो का जवाब देने से बस्ती में नजर आई उसके बाद अमिसाजीर का फोन आया उनसे मिलने जब हमारे नेता गए तो उनसे उन्होंने वही राजपती पद के उमीदवार के लिए वोट मांगा तो एक जगे से निमंत्रन मिल रहा है तो हम वहां दे रहे हैं वोट अपना राजपती चुनाब में और हमारा जो सयोगी दल है उसने हमें जन्दाज किया और पांच तारिक के वासे अभी तक उनकी तरफ से कोई भी संपर के स्थापित नहीं किया गया है ना कोई मिलने का निमंत्रन दिया गया है अगर वो चाहें तो हमारे हां आके चाय पी सकते हैं जी जनेंद्र जी सपा की तरफ से जो व्यभार किया जा रहा है कही न कहीं वो ठेस पहुचा रहा है ओपी राजभर को तो लग नहीं रहा है कि ये गटबंधन आगे चल पाएगा आप लोग कह रहे हैं कि ये अखिलेश यादव पे निर्भर करता है कि आगे गटबंधन च साथ चुनावों को लेकर जो गटबंधन था विदान सवा लोग सवा का तो हम अगले लोग सवा अगले विदान सवा तक सपा के साथ रहेंगे ये सपा के उपर निर्वर कहता है कि वो हमें साथ रखना चाहती है यह नहीं रखना चाहती है जी एक आरो पॉर लगाया है कि राजभर पिछड़े हैं इस वजह से उनको प्रेस कॉंफरेंस में नहीं बुलाया इसके पीछे क्या वज़ा है यह तो वज़े साफ साफ नजा आ रही है कि एक आदवासी महला पहली भार कोई राजपती पत के उम्मीद भार के लिए खड़ी हुई है और हम दलित पिष्णो लेकिन अब निमंतरड भी नहीं मिला वोट भी नहीं मागा गया तो बिलकुल ड्रॉबदी जी को वोट जाएगा और जहां तक पिछड़े और दलतों की बात है तो एक चीज से इसपस्ट हो गया है कि सपा पिछड़े दलतों को वोट नहीं दिलवाना चाहती है राजपती की देखने को मिलती है प्रस कांफरेंस में नहीं बुलाया जाता है तो फिर ओपी राजपर अपना निर्ड़े बदल लेते और कहते कि एंडी उमीदवार को ही वोट करेंगा और अब एलान कर दिया है तो क्या नाराजगी इसके पीछे या फिर सिर्फ यही वज़ा है कि व वो भी बहुत मैनस से यहां तरक पहुंचे हैं लेकिन हम एक पिषड़े दलिस समधाय, बंकिर समधाय, आजवासी समधाय का पितने दे तो कहते हैं इस वज़े से पच्छ में उनके पच्छ में द्रॉपदी जी के पच्छ में वोट दिया जा रहा है दूसरी चीज मैं ता सायोगी दल को बुलाया गया था और 12 तारिक तक हमने अल्टिमेटम दिया था कि 12 तक अगर निमंतरन मिलता है सपा प्रमोग की तरफ से तो हम वही पर उन्हीं के कहें अपना वोट देंगे क्योंकि वह हमारे सायोगी दल है लेकिन 12 के बाद भी आज 15 तारिक हो गई अभी तक उनकी तरफ से कोई निमंतरन हमें प्रात नहीं हुआ है तो जिस तरह का खलेश द्वारा व्यभार किया जा रहा है और ऐसा भी कहा जाता है कि वह वरिष्ट नेताओं का सम्मान नहीं करते उनकी सुनते नहीं वह चाहे उनके चाचा शिपाल ही क्यों ना हो तो क्या ऐसा प्राजबर के साथ भी करें जा रहा है तो अगर कोई सीख को यह कह रहा है कि हमें किसी की जरूवत नहीं सला की जरूवत नहीं तो यह बहुत गलत है और एक तरह से हमारा तो है विच्शप्ट हुआ ही है इस तो एसी कमरों से निकलके काम करने की बात कही है संगठन को करें कि हमें कोई बताए ना कि हमें क्या करना है हमें मालूम है कि हमें क्या करना है इसको किस तरह से देख रहे हैं यह थोड़ा सा जब व्यक्ति अहंकारी हो जाता है या उसको कोई सच करवा लगता है तो उसका ऐसा रियक्शन होता है कि हमें किसी की सला नहीं चाहिए तो क अने नेताओं के साथ तो क्या इस तरह से वो विपक्ष में ही रह जाएंगे या फिर कभी सत्ता में काविज हो पाएंगे भविश्य में नहीं देखिए सायोगीयों को साथ लेना लेके कैसे चला जाता है यह तो अकलेस जी को सीखना पड़ेगा क्योंकि जब उनका कांग्रेस के साथ गटवन्दन हुआ था तो कांग्रेस भी चुनाव के बाद बिलकुल चली गई थी उनके हाथ से जब उनका बस्पा के साथ गटवन्दन हुआ तो बस्पा भी चुनाव के तुरंट बाद ही गटवन्दन तूट जया था अभी अभी सोने लाल पटेजी की जनन दिन मनाया गया रहा था तो उस समय भी वह नहीं पहुंचेते वहाँ पर तो देखना पड़ेगा कि कैसे साचियों को साथ लेके चला जाता है अगर कोई साची तेज चलना है तो आप थोड़ा तेज चलिए और उसको धीमा करिये तो यही एक प्रक राश्पस से राश्व प्रवक्ता राश्वानी लखनों का लूलू मॉल विवादों से घिर गया है मॉल परिसर के अंदर नमाज पढ़ने को लेकर विवाद हुआ था उसके बाद लूलू मॉल के अंदर नमाज पढ़ने का वीडियो भी साबने आया था बढ़ते विवाद के बीच अखिल भारते हिंदू महसभा के ओर से सुन्दर कांट के पाठ करने का एलान किया गया था जो की अब समाप्त हो चुका है जिसके लिए अब रद कर दिया गया है दू महसभा के राश्र प्रवक्ता शिशिर चतुरवेदी ने कहा है कि शाम 6 बजे सैकडो कारे करता है लूलू मॉल के अंदर सुन्दर कांट पढ़ेंगे जिसे अब रद कर दिया गया है किसी भी तरह का सुन्दर कांट नहीं पढ़ा जाएगा लूलू मॉल में तो लूलू मॉल विवादों से गिर गया है जब से ये तस्वीरे सामने आई है जहां लूलू मॉल के अंदर आधे दर्जन से जादा लोग नमाज पढ़ते हुए नजर आए है पिर अखिल भारते हिंदू महसभा के तरफ से भी ये कहा गया था कि अगर मॉल के अंदर नमाज पढ़ी जाएगी तो हम भी सुन्दर कांट का पार्ट करेंगे जिसके बाद काफी इसका विरोध भी देखने को मिला हलाकि लूलू मॉल के मैनेजर ने इस बात को कहा था कि अब ध्यान रखा जाएगा कि किसी भी तरह की सामूहिक प्रार्थना ना करी जाए मॉल परिस्तर के अंदर और ऐसा करा जाएगा तो उस पर रोक लगाई जाएगी हम इस तरह के किसी भी गतिविधी का समर्थन नहीं करते हैं तो साफतर से लूलू मॉल के मैनेजर ने ये कहा था और आश्वासन भी दिया था कि आगे से ऐसा नहीं होगा इस कबर पे हमाईसर जादबाचीत के लिए समधाता सागर थापा जुड़ चुके हैं लूलू मॉल से तो सागर जिस तरह से ये नमास का वीडियो सामने आया था उसके बाद ही कहा गया था कि सुन्दर कांड का पार्ठ भी होगा लूलू मॉल के अंदर लेकिन बीतिश जाम ही लूलू मॉल के मानेजर ने इस बात को साफ कर दिया था कि अब इस तरह की सामुहिक प्रार्थिना परिसर में नहीं होगी क्या इसी के बाद ये फैसला लिया गया है कि सुन्दर कांड का पार्ठ अब नहीं किया जाएगा जिद्धा आपको बता दू कि जो लूलू मॉल में नमाज पढ़ने का जो कारकरब हुआ था सुशान गोल सिर्थी में अफायर लिखी गई अग्यात के खिलाब उसमें दारश तरह से लेकर 505 से लेकर 295 में एक इधाराओं में संगीन धाराओं में मुकदमा दर्थ किया गया है तो महीं अखेल इंदू महापरचत सबाटे सिर्षियर चत्रवेधी राश्य प्रवक्ता उन्होंने साफ साथ एलान किया था कि वार शाम को छे बजे भारी संख्या में बारी संख्या में लूलू मॉल पहुंचेंगे उनके कारकर सुरिदा कांट का पास फढ़ेंगे और इसी को देखते हुए आज सुबे से ही यहां पर भारी पुलिस वल को तनाब कर दिया गया था साथ ही आपको बता दू कि जो सिर्षिर चत्रवेधी हैं उन्हें घर में नजर बन किया गया है साथ ही पुलिस प्रसादन जिलेकर लूलू मॉल से को सदिकारी यहां पर पह लाते कर रहे हैं वाटसेप पर कई तरह के ग्यान दीए जा रहा है इसको लेकर क्या कहेंग कितनी सद्टता है इन वारल होते ग्यान में सबस्थे बड़ी बात ये कि आज रुमे का देन है और एक हिंदू महासभा की तरफ से एक एलान किया था कि संदर कांट का पार्ट किया जाएगा लेकिन इस संदर कांट का पार्ट को रद कर दिया गया है कहीं न कई पुलिस परशाशन और लूलू मौल की सूजबूस को देखते हुए जो भी है पूरी घटना को रद कर दिया गया है पुल मिला के देखा जाए तो लूलू मॉल के बहार एक भारी पुलिस वल को तैनाब कर दिया गए ताकि किसी भी तरह की अपनी खटना ना हो और मॉल परशाशन की तरफ से एक जल्द आसवर्शन दिया जाए कि अपते बर के अंदर जो भी जो भी दोशी हैं जो भी जिन्हो को ही को रूप से प्रार्धिन न कर सकहें कि किसी के भी मन को या फिर पफेर को आस्ता कुप ठेस पहुंचे कर दिए को मॉल परसासन ने। मॉल के बहार जांब किया गया है कि यहां पर किसी भी तरक्षी धार्मेट कर दोशे किया उरे नहीं नमाज पूजा किया जाए ना किसी भी तरखी के ऐसी धार्मी चर्चिना किया जाते हैं जिस्ते कि किसी भी भावनों को ठेश पहुंचे साथ साथ आपको बता दूब के सुबह से ही बारी पुलीजबल यहां पर तैनाथ है पुलीजबल की जो संख्याय लगादार बड़ा ही गई है तमाम ब अधिया जो संदर कांट का पार्ट करने की जो एलान किया गया था मॉल प्रशासन में शाम को च्छे विजबल के बाद रख कर दिया गया तो कहीं ना कि पुलिजबल पर शुक्रिया मासा जुड़ने के लिए तमाम जानकारी के लिए इस खबर पर मासा समधाता सागर्थ हा लगनवीर राष्ट्रपदी चुनाओं को लेकर सुभाष्पा अध्यक्षे ओम्प्रकाश राजभर ने प्रेस कॉन्फरेंस करते हुए द्रौपदी मुर्मु को समर्थन करने पर भाष्पा प्रवक्तार आकेश्ट्रपाठी ने प्रतिक्रिया दी है आई आपको सुनाते बनने जा रहा है जब देश की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपती बनने जा रही है और आज उत्तर प्रदेश के महत्रपुण राज्ञेतिक दल और प्रकास राजभर जी ने आज दुरपदी मुर्मुजी का समर्थन करके ये स्ताप्पत कर दिया है कि उनके मन में निर्मान मंत्री जितन प्रसाद महराज गंज जिले के दौरे पर रहे। जहां पर सिस्वा विधान सभा में चुन्न नदी पर करीब 14 करोड़ की लागत से बने एक पुल का लोकार पड़ किया गया। इसके अलावाद जुदिन प्रसाद अपने दौरे की दौरान सिस्वा विधाय कप्रेम, सागर, पटेल और जुलाद्यक्ष परदेशी ड्रवीदास के आवास पर जुआ कर मुलाकाद भी की। कानपूर देहाद में उत्तप्रदेश के राजमंतरी संजय सिंग गंगवार के अदिक्षता में कलेक्टरेट सभागार में प्रेसवारता का आयो जन किया गया। हम आधितनाज जी की साथ आखे, सौधिंक कार्यक्रों, पूला दगार कार में मैं विस्तार से मैंने आप भोंके बीच रखा और लगन सबी चीजिया अगे, उसमें कानल ववस्ता को लेकर के आखे, उत्रप्रदेश की विकास को लेकर के शभी चीज़ों की सायूब आञे गोरकपूर में घरेलू गया सिदामों में हो रही वृद्धी और बढ़ती हुई महंगाई को लेकर कॉंग्रस पार्ठी की जिला अध्याक्ष निर्मला पासवान के नेतरत्व में दरजनों महिलाओं ने ताली थाली बजा कर अपना विरोध चताया इसके साथ ही महिलाओं ने इंदराबाल विहार चौराहिच से पैदल मार्च किया संभल में सरकार की डोर टो डोर सरकारी खाद्यान राशन वित्रण प्रणाली की अधिकारियों को मिली भगत से खुले आम धज्जिया उट रही है ब्लॉक बनिया ठेर की राशन खाद्यान वित्रण के ठेकेदार सरकार की मंच्छा के खिलाफ जाकर मोटी कमाई कर अपनी जेब भर रही है ठेकेदार सरकारी राशन को दुकान पढ़ना ले जाकर सीधा अपनी बताई हुई जगह पे ले जाते हैं और वहां से राशन के कोटेदार अपनी किराए की गाड़ी से दूसरी जगह ले जाते हैं उसके बाद राशन का वित्रण किया जाता है इससे साफ पता चलता है कि ठेकेदार अपनी मनमानी कर रहे है जात तक दुकानों पर नहीं पोंचता है पूले कर जा रहे हैं तो यह तो भाड़ा खुद भुखत रहे हैं बड़े ट्रक वोसे नहीं जा रहे हैं तो देलर भाड़ा और यह लेबर का रहा प्यों भुखते हैं है का दे रहा है वो डीलर आपको सामने कर रहा है किसे इस दिलर को दस रूपर देखिते हो नगज अच्छा तो तो हम पर नहीं पचाते हैं दीलर के वारे आई यहां पर ले टाना पर दिलर कैसे लिया रहा है कि अरे तो जो ने बाई आपको पहुंचानी रहे हैं आपको खुद यहां से ले आना पड़ रहा है अच्छा जो आप खुद अपने इन गाड़ियों से पल्टी करा रहा है बड़े बड़े टर्कों से अपने नेजी भान में आप पल्टी करा रहे हो तो ये मजदूर जो आपके टरक में बोरी चड़ाते हैं उसका पैसा कौन देता है ग्यास चलाएं इनने कोई प्रता है अच्छा बुलिंड शेहर में हत्यार बंद बदमाशों ने मस्जिद के भीतर घुसकर बुज़र्ग की निर्मब हत्या कर दी संसनी खेज अहत्याकांट से इलाके में दहशत का मोहौल है बताय जा रहा है कि अहत्यारोपी बुरके के लिबास में मस्जिद में घुसे और वारदात को अंजाम दे कर फरार हो गए देवरिया में सदर रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नमबर दो पर आर पीफ के एक सिपाही ने शराप के नशे में खूब उत्पात मचाया जिसके बाद अधिकारियों के साथ यात्रियों को भी परिशानियों का सामना करना पड़ा दरसल रेलवे स्टेशन पर सुरक्षा में तैनाथ एक सिपाही शराप के नशे में रेलवे स्टेशन के एक दुकानदार से उलज गया दुकानदार की गलती बसित्ती थी कि पानी और नमकीन का पैसा सिपाही जिसे मांग लिया इस घटना के शुकायत करने पर दुकानदार ने आरपीएफ इंस्पेक्टर को लिखित तहरीर देख कर की है इस्पेक्टर ने जाजकर उचित कारवाई करने का आश्वासन दिया है बिलन शेहर में हथियार बन बनमाजों ने मस्जिद के भीदर घुस कर बुजर्ग की निर्मम हत्या कर दी संसरीखेज हत्याकांट से इलाके में दहश्यत का माहौल है बताया ज़ा रहा है कि हत्या रोपी बुर्के के लिवास में मस्जिद में घुसे और वारदात को अंज़ाम दे कर फरार हो गए यह थाना खुरजा नगर में आज एक इद्रीस नाम के व्यक्ति सुमान नमाज पढ़ने जा रहे थे तबी उनकी खत्या कुछ लोगों द्वारा कर दी गई है इस संबन्द में कुछ CCTV फुटेज भी प्रात हुए है और परिवार द्वारा एक वही पास का रहने वाला व्यक्ति है जिसका नाम सर्फराज है उससे पूर की रंजिश होना बताया गया है जिसके क्रम में कुछ संदेग लोगों से उस्ताच अभी की जा रहे है फरीदबाद के बीके अस्पताल में एक पती ने अपनी पत्नी को उनके प्रेमी के साथ देखकर आग बबूला हो गया देखते ही देखते पत्नी की पिचाई शुरू कर दी पती ने अपनी पत्नी पर गंभीर आरोप लगाए है जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है कानपुर में 1984 में हुए सिख विरोधी दंगे मामले में S.I.T. की कारवाई ज़ारी है पुलिस ने अब तक 22 आरोपियों को गिरफतार किया है इसके साथ ही S.I.T. D.I.G. का कहना है कि गिरफतारी के लिए अलग-अलग टीमों को लगाया गया है कुल्स 74 आरोपियों की पहचान हुई है सिख विरोधी दंगो में विवेश नात्मत कारवाई पूंड करके अव्युक्तों के गिरफतारी की कारवाई का क्रम लगातार जारी है इसी क्रम में आज दिनांग 14.07.2022 को तीन अव्युक्तों को गिरफतार किया गया है जो क्रम साम गदमा प्रासम के 188 ए वटे 84 और 404 वटे 84 के हैं और अभी तब जो है कुल 22 अव्युक्तों की गिरफतारी हो चुकी है अभी क्यावन अव्युक्तों की गिरफतारी करने को सेस है एक्रम लगातार जारी रहेगा बच्रावत हाने के टेरा बरॉला गाओ में शिराब के धोके में दो युवक पीपर मिंट का तेल पी गए जिसकी वजह से उनकी तब्यत बिगड़ गए जिसके बाद परीजनों ने आननफानन में जिला अस्पिताल भरती कराया वहाँ पर दोन युवकों की तबित बिगड़ने पर लखनों के एक प्राइविट हॉस्पिटल में उन्हें रफर किया गया जहाँ पर इलाज की दौरान एक युवक की मौत हो गई और दूसरे की हालत बहुत गंभीर है इसके बाद अपरी जनुल इशुफ को रख कर प्रदेशन किया वहाँ से उठा के ले गए उसको पता नहीं सराब पिलाया है कि जहर पिलाया है हमने उसको एम्बॉलेंस को फोन किया यहां से लेकर बच्छराओं गई यहां से रिफर्द कर दिया गया राय वरेली को जिलास पताल में रिफर्द कर दें लखनों के लिए तो वहाँ डाक्टर ने बताया कि लखनों पहुँचने ही पाएंगा तो सार हम वहाँ छजलापूर में वह संगन हस्पीटल है संगन वह स्पिटल में हमने भरती करा दिया और 24 घंटे में भरती करे रखे कल साम दो बजे के पास लगभग यह इसपैर हो गए और हमारे घर की औरते थाना गई तो वहां कहा कि अभी हम कैसे अभायार दर्जी करें वहां चले आया हमला से लेकर फिर पोस्ट माडम करवाए अभी पोस्ट माडम करवागे तो फिर वापस ले आया गाजियाबाद पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है क्राइम ब्रांच और कवी नगर पुलिस ने सयुगत कारवाई करते हुए अंतराज जी दो पही अवाहन चोरी करने वाले गांग के चोरों को ग्रफतार किया है पुलिस के चोरों में 15,000 का इनामी आकाश भी शामिल है चोरों की निशान देही पर पुलिस ने 40 मोटर साइकल और 15 मास्टर की बरामत की है आगे की चेन में हम जरूर जाएंगे एक तो रिसीवर ने जो और भी चोरों के नाम बता है कि कौन इनको और देता था वो चोर के हमको काम करना है दूसरा आगे जाके कहां गाडियां कटी थी या फिर कहां से जो इनसे भी बड़ा रिसीवर है कि जो मेर रिसीवर था उन गणों के पर भी काम चल रहा प्राइम उत्तर प्रदेश में फिल्हाल इत्ता ही देश दुनिया की तमाम खबरों के ले देखते रहिए प्राइम टीवी प्राइम टीवी सच साहस सरोकार